Hello everyone, welcome back to our channel Step Up Educator. Last uh, हमने स्कीम जो देखी थी वो थी लाडली स्कीम, और आज हम कवर करेंगे State Marriage Assistance Scheme. Scheme का नाम है State Marriage Assistance Scheme. अगर हम जे एंड के स्टेट की बात करें तो हमारे, अ, जो यूटी है यहाँ पे इसको कहा, इस स्कीम का नाम है J and K Marriage Assistance Scheme. Launched की गई थी सेकेंड दिसंबर 2015 को। बेनिफिट्स इसमें क्या हैं कि ₹50,000 मैरिज के लिए एक, आ, आप बोल सकते हो एक फाइनेंशियल सपोर्ट दी जाती है किसी भी गर्ल चाइल्ड की जब मैरिज होती है, जब वो 18 इयर्स की एज की अटेन कर लेते हैं, उसके बाद जब उनकी मैरिज की जाती है तो तब उनको ₹50,000 एज अ असिस्टेंस दिया जाता है। अब ये हर गर्ल को नहीं दिया जाता, इसके लिए भी उन्होंने कुछ eligibility क्राइटेरिया रखा गया है, वो भी हम इसमें देखेंगे। Beneficiaries कौन है, इसका फ़ायदा कौन उठा सकता है। Unmarried girls belonging to poor section, वो अनमैरिड गर्ल्स जो पोर सेक्शन से बिलोंग करती हैं, जो गरीब फैमिली से बिलोंग करती हैं। नोडल डिपार्टमेंट क्या है इस, अ, State Marriage Assistance Scheme के, डि-, कौन सा डिपार्टमेंट इसके लिए है, वो है Department of Social Welfare J and K. J and K Marriage Assistance Scheme was launched on second December 2015 by Government of J and K. कहते हैं कि J and K Marriage Assistance Scheme जो है ये लॉन्च की गई कब, सेकेंड दिसंबर को। किसके द्वारा की गई, जम्मू कश्मीर सरकार के द्वारा, जे एंड के गवर्नमेंट के द्वारा। This scheme is implemented by Department of Social Welfare of Jammu and Kashmir government. कहते हैं कि इस स्कीम को इम्प्लीमेंट किया था Social Welfare Department ने, कहाँ के, जम्मू एंड कश्मीर के। The main objective behind launching J and K Marriage Assistance Scheme is to abolish the child marriage by providing support for the marriage to those families who are not able to conduct it due to their poor financial condition. अब हमने, जब मैंने आपको ऊपर बताया था कि इसमें बेनिफिट है कि ₹50,000 एक फाइनेंशियल सपोर्ट दी जाती है मैरिज के लिए Poor Girls की, बट अगर हम देखें इसका मेन ऑब्जेक्टिव फाइनेंशियल सपोर्ट देना ही नहीं है, इसके साथ जो चाइल्ड मैरिज है इसको भी ख़त्म करना है। कैसे? अब देखो कोई भी, अ, पर्सन है, अगर उसके पास इतना उसका फाइनेंशियल स्टेटस अच्छा नहीं है तो वो बोलेगा कि मैं बेटी की शादी ही जल्दी करवा दूं। बस इसी चीज़ को ख़त्म करने के लिए इन्होंने क्या किया है, जे एंड के गवर्नमेंट ने ये स्कीम चलाई थी State Marriage Assistance Scheme, इसमें ताकि वो, अ, सपोर्ट प्रोवाइड करें उन फैमिलीज़ को जो पोर कंडीशन, फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से अपने बच्चों की शादियां जल्दी करवा देते हैं। The scheme is also called as J&K State Marriage Assistance Scheme for Poor Girls. अब हम पढ़ रहे हैं state assistance state marriage assistance scheme. कहते हैं कि स्टेट मैरिज असिस्टेंस स्कीम को J and K state marriage assistance scheme for poor girls भी कहा जाता है। Government of J and K now provide financial assistance to needy people to conduct the marriage in their home without thinking about the expenses. अब गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया कि हम क्या करेंगे, financial assistance provide करेंगे उन ज़रूरतमंद परिवार को, उन ज़रूरतमंद लोगों को जो अपनी शाद जो अपने बच्चों की शादी जो है वो अच्छे से करवा सकें बिना कुछ सोचे समझे। अब आपको भी पता है कि पचास हज़ार में भी शादी होना बड़ा मुश्किल होता है, बट जिन पर्सन के पास बिल्कुल ही कुछ नहीं होगा उनके लिए ये फिफ्टी थाउजेंड अमाउंट भी बहुत ज़्यादा होता है। Financial assistance of rupees 50,000 will be provided to all eligible girl beneficiary for their marriage under J&K Marriage Assistance Scheme. अब ये जो J&K Marriage Assistance Scheme है इसके अंडर एलिजिबल गर्ल beneficiary को, जो भी गर्ल इस स्कीम के लिए एलिजिबल है, उनको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ जो है वो financial assistance के तौर पे दिए जाते हैं। अब इस स्कीम का फ़ायदा हर इंसान, हर लड़की नहीं उठा सकती है। ये वही फैमिलीज़ उठा सकती हैं जो बिलो पॉवर्टी लाइन से बिलोंग करती हैं, जो पोर फैमिली से बिलोंग करती हैं। अब इसके लिए उन्होंने तो एक eligibility ये रखी है कि जो गर्ल गर्ल है वो Antyodaya Anna Yojana या priority household ration card holder होनी चाहिए। वही जो गर्ल है वो एलिजिबल होगी स्टेट मैरिज असिस्टेंस स्कीम का फ़ायदा लेने के लिए। Antyodaya Anna Yojana और priority household ration card holder families are eligible to apply for financial assistance for marriage under J and K marriage assistance scheme. कि वही लड़कियां फ़ायदा ले सकती हैं जो जिनके पास ये ration card holders होंगी। Girl beneficiary whose age is 18 years are more eligible to apply. कहते हैं कि इस स्कीम का फ़ायदा जो है ये तब गर्ल ले सकती है, गर्ल beneficiary तब अठारह साल की होनी चाहिए या उससे ज़्यादा होनी चाहिए, वही लड़की जो है इस स्कीम के लिए एलिजिबल है और वही लड़की इस स्कीम का फ़ायदा उठाने के लिए अप्लाई कर सकती है। It is mandatory for a girl beneficiary to pass maximum class eighth examination. अब क्या था, अब इसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये हर एग्ज़ाम्स के अगर देखें पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि जो स्टेट मैरिज असिस्टेंस स्कीम है इसके लिए एक मैंडेटरी क्या है। फर्स्ट तो एक बात तो उन्होंने ये कह दी कि लड़की जो होनी चाहिए वो 18 साल या 18 साल से ज़्यादा होनी चाहिए। सेकंड जो उन्होंने क्राइटेरिया रखा है वो ये है कि जो गर्ल है वो मैक्सिमम क्लास एट्थ एग्जामिनेशन से वो पास आउट होनी चाहिए। अब क्या हुआ कि मान लेते हैं कि कोई ऐसी लड़की है जो स्कूल ड्रॉप आउट है, जो स्कूल नहीं गई है या जो एट्थ क्लास पास आउट नहीं है, उन गर्ल beneficiaries के लिए भी इन्होंने एक स्कीम रखी है, उन, इन्होंने एक eligibility रख दी। इन्होंने ये eligibility रख दी कि जो मान लो कि अगर वो eighth class examination pass out नहीं है गर्ल या स्कूल ड्रॉप आउट है, तो उनको कहा कि जितनी भी लड़कियां जो एट्थ क्लास से पास नहीं हैं और एटीन ईयर से अबव हैं, अगर उनकी शादी 2022 से 2024 के बीच हो रही है तो वो एलिजिबल है। बट अब देखो 2022 और 2024 का जो क्राइटेरिया है ये हर किसी के लिए अप्लाई नहीं है। ये क्या होता है, ये फाइनेंशियल ईयर में काउंट होता है। Financial year in the sense thirty first March से लेके फर्स्ट अप्रैल तक। अब अगर हम इसकी बात करें तो बोल रहे हैं कि फर्स्ट अप्रैल 2025 के बाद ये जो मैंडेटरी हो जाएगा कि स्टेट Marriage Assistance Scheme का फ़ायदा वही गर्ल्स उठा सकेंगी जो क्या होंगी, एट्थ क्लास से पास होंगी। But in case a girl beneficiary is a school drop out, कहते हैं कि अब हम अगर मान लें कि वो गर्ल beneficiary जो है वो स्कूल ड्रॉप आउट है, then those girls are also eligible to apply. वो गर्ल्स भी एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए from the year 2022 to 2024। किस साल में? 2022 से 2024 तक जितनी भी लड़कियां हैं, अगर मान लो वो स्कूल नहीं गई हैं या वो एट्थ क्लास पास नहीं है तो वो इस स्कीम का फ़ायदा ले सकती हैं। From first April 2025 passing class 8 is mandatory to avail the benefit of financial assistance for marriage under J&K Marriage Assistance Scheme. But first April 2025 से जो एट्थ क्लास पास आउट है ये मैंडेटरी हो जाएगा इस स्कीम का बेनिफिट लेने के लिए। कौन सी scheme? Under J&K State Marriage Assistance Scheme. Eligible girl can apply for, for assistance at least one month before the date of marriage. अब ऐसा नहीं है कि कल लड़की की शादी है तो वो आज कह रही है कि मुझे पचास हज़ार की ये वाली स्कीम का फ़ायदा लेना है। नहीं, अगर आपको इस स्कीम का फ़ायदा लेना है, बेनिफिट लेना है, तो आपको क्या करना है, शादी से एक महीना पहले अपने जितने भी मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स हैं, पहले तो आपका डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए कि आप एटीन प्लस एज के हैं, उसके बाद आपका राशन कार्ड जो eligibility में है वो होना चाहिए, जो उन्होंने पहले ही मैंने आपको बता दिया, AAY और PHH अगर ration card holders हो तो आपको वो भी लेके जाना है, वो भी मैंडेटरी है। उसके बाद आपको अगर आप फर्स्ट अप्रैल 2025 के बाद फ़ायदा उठाओगे तो आपके पास Eighth class pass out का एग्ज़ामिनेशन सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। उसके बाद आपको शादी है, शादी के लिए आप उनको क्या प्रूफ दोगे? आप अपनी शादी का इनविटेशन कार्ड भी लेके जाओगे, वो आपकी शादी का प्रूफ हो गया। ये सब चीज़ें आप जब ले लेके जाओगे तो आप क्या हो जाओगे, इस चीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हो। Eligible girl can apply for assistance at least one month before the date of marriage. Eligible girl जो है वो अप्लाई कर सकती है इस स्कीम के लिए कम से कम शादी से एक महीना पहले। Eligible beneficiary can apply for J and K marriage assistance scheme by applying through online application form which is available on Jan Sugam portal. अब कहते हैं कि जो एलिजिबल beneficiary होगी, जो भी गर्ल इस चीज़, इस स्कीम के लिए एलिजिबल है, तो वो क्या करेगी, वो ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकती है थ्रू ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो अवेलेबल है किस पे, जन सुगम पोर्टल पे। अब ये सारी स्कीम जो है ये डिपार्टमेंट ऑफ Social Welfare ही देखता है। सबसे पहले क्या होता है कि जो गर्ल चाइल्ड है वो जाती है कहाँ पे, Social Welfare Department में। Social Welfare Department में जब ये अपना eligibility क्राइटेरिया जितना भी उसको डॉक्यूमेंट्स हैं वो लेके जाएगी, फिर अब वो जितना भी State Marriage Assistance Scheme के अंदर जो भी उसका पोर्टल होगा, फिर जो Deputy Commissioner होगा वो उसको फॉरवर्ड करेगा, फिर वो Social Welfare Department में जाएगा और Social Welfare Department क्या करेगा, उस चीज़ को Social Welfare Department उसको क्या करेगा, अप्रूव करेगा और आपका ₹50,000 का जो प्राइस है वो आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा, जो भी beneficiary होगी, जो भी लड़की इस स्कीम के लिए एलिजिबल है। और ये जो पैसा है ये आपको कैश की फॉर्म में नहीं मिलेगा, ये डायरेक्टली बैंक ट्रांसफ़र की फॉर्म में जाएगा, ये DBT में जाएगा, वो भी किसके अकाउंट में, beneficiary के अकाउंट में, उसी गर्ल के अकाउंट में जो State Marriage Assistance Scheme के लिए जिसने अप्लाई किया है। ये सारा हमने कवर किया State Marriage Assistance Scheme कि ये कब लॉन्च हुई, इसके लिए eligibility क्राइटेरिया क्या है। इसके लिए अगर हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखें तो एक तो ये डिपार्टमेंट के लिए आ सकता है कि कौन सा नोडल डिपार्टमेंट है, कब लॉन्च किया गया। फिर उसके बाद आप ये जो मैंडेटरी क्लास एट्थ एग्जामिनेशन में आपको बता रही हूँ कि पास आउट होनी चाहिए, गर्ल्स जो है वो क्लास एट्थ से पास आउट होनी चाहिए, ये कब से मैंडेटरी हो जाएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव से ये मैंडेटरी हो जाएगा। उसके बाद कब इसको एक अमेंडमेंट की, जो वो जो वही जो बता रही हूँ 2022 से 2024 तक जितनी भी गर्ल चाइल्ड गर्ल्स हैं वो एलिजिबल हैं इस चीज़ के लिए, अगर वो एट्थ क्लास भी पास आउट नहीं है या स्कूल ड्रॉप आउट गर्ल्स हैं। अच्छा, उसके बाद हमने इसमें eligibility क्राइटेरिया भी देख लिया, इसका प्रोसेस भी देख लिया, कैसे अप्लाई करना है, ये सब चीज़ें हमने इसमें कवर कर ली। It's all about State Marriage Assistance Scheme.
इसी के साथ ये टॉपिक भी कंप्लीट हो गया। अब हम नेक्स्ट देखेंगे हमें क्या टॉपिक कवर करना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.